लोकसभा चुनाव भले ही मोदी और बीजेपी ने जीत लिया है, लेकिन इस बार मोदी के जीत से ज्यादा विपक्षियों की हार के चर्चे हो रहे हैं। जिस राहुल गांधी को मोदी पानी पी पी कर कोसते थे, वो राहुल गांधी ने मोदी की कमर तोड़ दी। अब नतीजे सामने आने के बाद बीजेपी ऐसे फंसी है जिससे निकलना मुश्किल हो रहा है। दरअसल नतीजों के बाद chandrababu naydu की टीडीपी और nitish kumar की जेडीयू ने मोदी और अमित शाह पर अभी से लगाम लगाना शुरू कर दिया। यही वजह है कि अब दोनों ही पार्टियों की तरफ से प्रमुख मंत्रालयों की मांग की जा रही है। टीडीपी के सूत्रों ने बताया है कि पार्टी ने एनडीए के आगे छह बड़े मंत्रालयों की मांग रख दी है। टीडीपी लोकसभा स्पीकर का पद चाहती है। पार्टी सूत्रों ने बताया है कि टीडीपी का हर बात पर रुख लचीला है। बीते दिनों एनडीए की बैठक में टीडीपी प्रमुख chandrababu naydu शामिल हुए। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बगल में बैठे हुए उनकी तस्वीरें भी सामने आई। नायडू के बगल में nitish kumar भी बैठे हुए नजर आए। टीडीपी इस वक्त एनडीए की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है, उसे 16 सीटों पर जीत मिली है। इसके बाद तीसरा नंबर जेडीयू का आता है, जिसके पास 12 सांसद हैं। एनडीए की सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी है, जिसे 240 सीटों पर जीत मिली है। बात ऐसी है कि एक रिपोर्ट के मुताबिक पार्टी के शीर्ष सूत्रों ने कहा है कि नायडू ने साफ कर दिया है कि वो मोदी 3.0 सरकार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाना चाहते हैं। बताया गया है कि वो बीजेपी नेतृत्व को अपनी मांगों की एक लिस्ट दे चुके हैं। इसमें लोकसभा अध्यक्ष का पद और कम से कम पांच विभाग शामिल हैं, जिनकी डिमांड उन्होंने की है। टीडीपी ने वित्त मंत्रालय, जल शक्ति मंत्रालय जैसे विभागों को भी अपने हिस्से में लेने की मांग की है। वहीं एक न्यूज चैनल ने सूत्रों के हवाले से बताया है कि nitish kumar की जेडीयू ने तीन मंत्रालयों की मांग एनडीए के सामने रख दी। साथ ही बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग की गई है। जेडीयू ने चार सांसद पर एक मंत्रालय का फॉर्मूला सरकार के सामने रखा। जेडीयू के बारह सांसद हैं, इसलिए वो तीन मंत्रालय चाहती है। nitish kumar चाहते हैं कि उनके खाते में रेल, कृषि और वित्त मंत्रालय आए। रेल मंत्रालय को सबसे ज्यादा प्राथमिकता दी जा रही है। मतलब साफ है कि बीजेपी के सहयोगियों ने अब मोदी के सामने ऐसी मांग रख दी है कि अगर मांग पूरी कर दी गई तो 240 सीट वाली बीजेपी संसद में अपंग हो जाएगी और अगर मोदी इनकी मांग पूरी नहीं करते हैं तो विपक्ष दोनों दलों के लिए फूल माला लेकर स्वागत के लिए तैयार बैठा है। ब्यूरो रिपोर्ट, Ncr samachar.